आप Snapdragon 888 पे ना अभी अपना पैसा नहीं लगा सकते हो। Samsung Galaxy S21 fan edition के बारे में इस वाले वीडियो में बात करने वाले हैं। एंड जो पहला वीडियो मैंने फर्स्ट इंप्रेशन बताया था दो दिन यूज़ करने के बाद, वहाँ पर ये नहीं कहा था कि आपको ये वाला स्मार्टफोन आगे जाके लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। एंड अगर आपने इस वाले वीडियो को इस वजह से क्लिक करा है कि आपको जानना है क्या प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती है इस वाले स्मार्टफोन में, एंड सेल में बहुत ज़्यादा सस्ता मिल रहा है, हर एक सेल में आपको ये तीस हज़ार का देखने के लिए मिलेगा एंड बीबीडी सेल में आई थिंक ऑफर्स लगा के पच्चीस छब्बीस का देखने के लिए मिलेगा। तो क्या आप ये वाला स्मार्टफोन अभी परचेस करोगे एंड क्या प्रॉब्लम्स आपको आएगी, खाली उसके बारे में ही बात करूंगा। कोई नॉर्मल रिव्यू वीडियो ये है नहीं जहाँ पर मैं हर एक चीज़ का बताऊंगा, कैसा डिस्प्ले है, कैसा बिल्ड क्वालिटी है, कैसा प्रोसेसर देखने के लिए मिलता है, कैसा कैमरा परफॉर्मेंस है, कैमरा के बारे में बात करेंगे। मैं स्पेसिफिकली बताऊंगा क्या दिक्कत आपको इस वाले स्मार्टफोन के साथ आएगी। तो आपको कुछ भी जानना है इस वाले स्मार्टफोन के रिगार्डिंग, आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, कमेंट का आंसर मैं आपको दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड अगर आपने ये वाला स्मार्टफोन अभी नहीं लिया है तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर ऑलरेडी ले चुके हो तो पहले एक चीज़ कर लो, इसकी रीसेल वैल्यू भी बहुत ज़्यादा कम देखने के लिए मिलेगी आपको। सैमसंग का स्मार्टफोन है, जो इसका बैक पैनल है प्लास्टिक का देखने के लिए मिलता है एंड बहुत जल्दी स्क्रैचेस आ रहे हैं, बहुत जल्दी स्क्रैचेस आ रहे हैं। तो अच्छे एक्सेसरीज डेफिनेटली ले लेना। बॉक्स में कुछ नहीं मिलेगा, ना स्क्रीन गार्ड मिलेगा ना कवर मिलेगा, सारे एक्सेसरीज का लिंक डाला हुआ है, जाके आप परचेस कर सकते हो। चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपने जितने भी वीडियोस देखे रहेंगे, इस स्मार्टफोन की सबसे बड़ी दिक्कत शायद बैटरी लाइफ है, वो आपको पता है, वो आपने देखा रहेगा। मैं इसके बारे में बात नहीं करूंगा। बैटरी लाइफ तो मुझे पता है, एक सौ बीस हर्ट्ज का यहाँ पर डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिलता है, उसमें अगर यूज करोगे तो ये पूरे दिन का बैटरी बैकअप नहीं देगा, दिन में दो बार चार्ज करना पड़ेगा। वो तो मैंने पहले दिन ही देख लिया था। दूसरे दिन से मैंने क्या करा, मैंने इसका जो रिफ्रेश रेट है उसे डाउन कर लिया सिक्सटी हर्ट्ज में। उसके बाद मैंने यूज करना स्टार्ट करा। मैं कोई गेमर नहीं हूँ, पूरे दिन मैं गेमिंग नहीं करता हूँ, आराम से ये मुझे पूरे दिन का बैटरी बैकअप दे रहा था। उसके बाद तो दूसरा कोई भी नॉर्मल अंडर थर्टी के वाला स्मार्टफोन से कंपेयर करो, सिक्सटी हर्ट्ज में अगर यूज कर रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, पूरे दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। तो बैटरी आपकी दिक्कत नहीं है, आपकी दिक्कत कुछ और है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कैमरा के बारे में। तो कैमरा यहाँ पर आपको अच्छा देखने के लिए मिल जाता है, ये सबको पता है कि यहाँ पर अच्छा कैमरा है। एंड मुझे कैमरा का एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा था एंड वही एक्सपेक्टेशन मैं लेके आया। तो 12 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, 12 megapixel ultra wide, 8 megapixel का टेलीफोटो देखने के लिए मिलता है। 12 मेगापिक्सल जो मेन सेंसर है वो इसके साथ आता है। फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का सेंसर देखने के लिए मिल जाता है। वीडियो रिकॉर्डिंग कमाल की देखने के लिए मिलती है। सारे लेंस में आपको फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग मिलती है, सारे लेंस में आप स्विच कर पाओगे, चारों लेंस में जब वीडियो ले रहे हो स्विच कर पाओगे। फ्रंट से फोर के सिक्सटी तक ले सकते हैं, दूसरा कोई भी स्मार्टफोन फोर के सिक्सटी नहीं लेता है अंडर थर्टी के। अब Realme twelve Pro Plus की बात करें, पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस देखने के लिए मिल जाता है, इससे बेटर पोर्ट्रेट्स आप वहां पर ले पाओगे। बट अगर वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करोगे, कोई स्मार्टफोन आसपास में नहीं है, तो इस वजह से आपको शायद कंफ्यूजन हो सकता है। बट मैं नॉर्मल इमेजेस की बात करता हूँ। एंड मैंने कंपेयर किया नथिंग फोन टू के साथ, लेजेंडरी नथिंग फोन टू पैंतालीस हजार का लॉन्च हुआ था बेस वेरिएंट, मैंने पहले दिन बाई करा था। मैं उसके कैमरा को अच्छा नहीं मानता पैंतालीस हजार रुपए के हिसाब से। अभी पैंतीस का मिलता है हाईएस्ट वेरिएंट, जो पचास पचपन हजार का जो लॉन्च हुआ था ना, वो अभी पांच महीने बाद थर्टी फाइव थाउजेंड का देखने के लिए मिलता है। थर्टी फाइव थाउजेंड के हिसाब से डिसेंट कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। तो मैंने उसके साथ कंपेयर कर लिया। आउटडोर में जैसे जाते हैं, Snapdragon 888 है, बदनाम प्रोसेसर Snapdragon 888, थ्रॉटलिंग इश्यूज देखने के लिए मिल जाती है, बैटरी बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर लेता है। इस प्रोसेसर की वजह से यहाँ पर बैटरी कम देखने के लिए मिलती है। वैसे नॉर्मली आपको पैंतालीस सौ एमएएच का ही बैटरी डाला हुआ है, तो ऐसा नहीं कि फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर्स का बैटरी है, उस वजह से भी थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलता है। बट स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट की वजह से जैसे आप आउटडोर में जाएंगे, आपको जैसे आप थोड़ा सा कैमरा यूज कर लोगे, फिर जैसे यूआई में आएंगे थोड़ा सा नेविगेट वगैरह करेंगे, आपको जीटर देखने के लिए मिलेगा। वो भी मेरी दिक्कत नहीं है, वो भी मैं मान सकता हूँ कि आउटडोर में यूज कर रहा हूँ, स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट है, थोड़ा सा यूआई में लैग हो ही सकता है, वहाँ पर क्या दिक्कत है। दिक्कत कब आएगी, जब आप पोर्ट्रेट इमेजेस लेंगे। पोर्ट्रेट का क्या सीन है, जो इसका नॉर्मल यूआई है, जैसे पोर्ट्रेट मोड में जाएंगे ये थ्री एक्स टेलीफोटो में स्विच कर जाएगा, तो ये ऑप्टिकल जूम करेगा थ्री एक्स में। तो जैसे आप पोर्ट्रेट्स लोगे बैक टू बैक, कंपेयर कर रहा था नथिंग फोन टू के साथ, तो वहां पर क्या होगा, बैकग्राउंड में बैक टू बैक जैसे लोगे तो बैकग्राउंड में हेवी प्रोसेसिंग चलती है यहाँ पर। उस हेवी प्रोसेसिंग की वजह से आपका जो शटर लैग देखने के लिए मिलेगा, तो बैक टू बैक आप नहीं ले पाओगे, आपको थोड़ा सा पॉज करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्या दिक्कत देखने के लिए मिलेगी, तो अगर आपका सब्जेक्ट जो है सुपर स्टिल है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो अच्छे फोटोज ले लोगे। थोड़ा सा हिला डुला आपका सब्जेक्ट तो वहां पर ब्लरी इमेजेस आ जाएगी, या आपने भी थोड़ा सा हाथ वगैरह हिलाया, फोटो क्लिक करा, थोड़ा सा हाथ आपने हटा लिया, या आप जल्दी में हो तो वहां पर आपके ब्लरी इमेजेस देखने के लिए मिल जाएंगी। तो वहां पर आपको जो शटर का जो स्पीड है वो भी कम देखने के लिए मिलता है, जो शटर लैग है, हेवी प्रोसेसिंग चलती है बैकग्राउंड में, उसके वजह से शटर लैग आएगा, एंड शटर स्पीड मैंने कहा कि कम है, तो ये आपको थोड़ा सा आउटडेटेड फील करवाएगा उस टाइम पे। ये मैं डे टाइम की बात कर रहा हूँ, इवन जो नाइट टाइम है, जब मैंने आर्टिफिशियल लाइटिंग कंडीशन में जब मैं गया तब भी मुझे ये सिमिलर चीज देखने के लिए मिली, इवन थोड़ा सा ज्यादा ही देखने के लिए मिल रहा था। तो वहां पर नथिंग फोन टू बेटर परफॉर्म कर रहा था। जो इमेज क्वालिटी है वो ऑलमोस्ट नेक टू नेक दोनों की जा रही थी पोर्ट्रेट के मामले में। एट मेगापिक्सल का जो ये टेलीफोटो है वहाँ पर डिटेलिंग थोड़ी सी कम है, रादर देन अगर आप वन एक्स का यूज करोगे तो वहाँ पर ओ भी काम करेगा, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा ब्लरी इमेजेस कम देखने के लिए मिलेगी या डिटेलिंग शायद आपको थोड़ा सा बेटर देखने के लिए मिल जाए। Compare to Nothing phone two, उसके यूआई में ये जो आउटडेटेड वाला फीलिंग आएगा ना आपको, वो वो नहीं देता है, तो वहाँ पर मॉडर्न फील होता है। वहाँ ये जो प्रॉब्लम मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये प्रॉब्लम दो साल पुराने स्मार्टफोन्स में ये देखने के लिए मिलता था, जहाँ पर आप back to back photos click करोगे तो वहाँ पर हेवी प्रोसेसिंग चलती थी, आपको थोड़ा सा पॉज लेना पड़ता था, या आप भी हाथ को ज्यादा हिलाने डुलाने में आपको थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन करना पड़ता था। अभी आपको ये वाला चीज इस वाले स्मार्टफोन के साथ अभी देखने के लिए मिलेगा 2024 में, तो वहां पर आपको थोड़ा सा आउटडेटेड फील होगा। नथिंग फोन टू कंपेरेटिवली आपको ज्यादा बेटर फील करवाएगा। एट प्लस जेन वन है तो आपको वहां पर हेवी प्रोसेसिंग बैकग्राउंड में नहीं है, शटर लैग नहीं है, जो शटर स्पीड है वो भी बेटर देखने के लिए मिल रही है, एंड जो इमेज क्वालिटी मैंने कहा वो भी नेक टू नेक वो जा रहा था। फ्रंट कैमरा इमेजेस की बात करूँ तो वहां पर भी लैग है, जहां पर शटर जो स्पीड है वहां पर कम देखने के लिए मिलता है, तो आपको लेने के बाद थोड़ा सा पॉज लेना पड़ेगा, फोटो क्लिक करा पॉज लेना पड़ेगा, हाथ को अगर हिलाया तो वहां पर ब्लरी इमेजेस आ जाएंगी। नथिंग फोन टू के साथ ऐसा नहीं हो रहा था। अल्ट्रा वाइड जब मैंने लिया तो वहां पर मैंने देखा जो कलर कंसिस्टेंसी है मेन एंड अल्ट्रा वाइड में वो सैमसंग की बेटर है, बट अगर खाली अल्ट्रा वाइड वाला सैंपल उठा के दोनों का कंपेयर करोगे तो 50 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड मिलता है नथिंग में। कॉर्नर में डिटेलिंग, आप ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू कैप्चर कर रहे हैं, जब आप ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू कैप्चर कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको ज़्यादा मेगापिक्सल चाहिए होता है। सैमसंग में 12 मेगापिक्सल देखने के लिए मिलता है। मेरा मानना ये था कि 12 मेगापिक्सल बहुत ज़्यादा पावरफुल है सैमसंग का, बट जब मैं एक 50 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड से उसे कंपेयर कर रहा हूँ, हालांकि मैं मानता हूँ नथिंग में ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है 50 मेगापिक्सल के हिसाब से, बट फिर भी अगर कॉर्नर में देखेंगे अच्छी तरीके से तो ज़्यादा डिटेलिंग है। नथिंग फ़ोन टू का अल्ट्रा वाइड में कॉर्नर में ज़्यादा डिटेलिंग देखने के लिए मिलती है। तो कैमरा के रिगार्डिंग आपको ये दिक्कत देखने के लिए मिलेगी कि यहाँ पर शटर स्पीड स्लो देखने के लिए मिलेगा एंड आपको शटर लैग देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि बैकग्राउंड में जब आप पोर्ट्रेट्स लोगे हेवी आपको प्रोसेसिंग देखने के लिए मिलेगी। उसके वजह से आपको ऐसा लगेगा कि आप दो साल पुराना कोई आउटडेटेड स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं। ये एक दिक्कत है। दूसरा दिक्कत आपको जो देखने के लिए मिलेगा वो नेटवर्क के रिगार्डिंग आपको देखने के लिए मिलेगी। नॉर्मली आपको इसके बारे में पता नहीं चलेगा, एज ए रिव्यूअर मैं आपको इसके बारे में बता सकता हूँ। बहुत सारे स्मार्टफोन्स हम डेली बेसिस पे यूज करते हैं एंड इस वाले स्मार्टफोन को यूज करने से पहले मैं नथिंग फ़ोन टू यूज कर रहा था एंड मैं फाइव जी में यूज़ करता हूँ, वाईफाई में यूज़ करता हूँ, ऐसा नहीं है, मैं डेली ट्रैवल करता हूँ। तो दिक्कत मुझे इस वाले स्मार्टफोन के साथ क्या आई, बट ये आप बहुत ज़्यादा इसे कंसिडर मत कर लेना। कॉल के रिगार्डिंग कोई दिक्कत नहीं है, अपलोड डाउनलोड स्पीड में कोई दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलती है। इवन ये पिक्सल के जैसा अनस्टेबल नहीं है जो कि फाइव जी फोर जी में वो बहुत ज़्यादा स्विच कर लेता है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा बैटरी ड्रेनिंग हो जाती है, ऐसा भी नहीं है। मैं डेली ट्रैवल करता हूँ ट्रेन में, वहाँ पर भी ये जो है फाइव जी फोर जी में ज़्यादा स्विच नहीं कर रहा था, उसकी वजह से ज़्यादा ड्रेनिंग भी नहीं हो रही थी। नॉर्मल स्विचिंग कर रहा था ज़्यादा, उसकी वजह से हेवी ड्रेनिंग नहीं हो रही थी। मैं सिक्सटी हर्ट्ज में यूज़ कर रहा था। एज सच आपको कॉल के रिगार्डिंग दिक्कत नहीं है। दिक्कत मुझे क्या लगी, जैसे मैं पूरा दिन में जितने कॉल्स वगैरह मैं लेता हूँ या जितने कॉल्स वगैरह मैं करता हूँ, तो पूरे दिन में देखा जाए तो मुझे दो तीन मैसेजेस आ रहे थे। मैं जियो का सिम यूज़ करता हूँ तो वहाँ पर मैसेजेस आते हैं कि एक्स वाई जेड ने आपको रीच करने की कोशिश करी, तो कोई मुझे कॉल करने की कोशिश कर रहा था, उसके रिगार्डिंग मैसेज आ जाता है मिस कॉल का। तो वो मुझे इस वाले स्मार्टफोन में देखने के लिए मिल रही थी, जो कि नॉर्मली दूसरे स्मार्टफोन्स में जो अभी आ रहे हैं उसमें ऐसे मैसेजेस शायद पूरे दिन में एक आ जाए, यहाँ पर दो तीन मैसेजेस आ रहे थे। जब मैं कॉल करता हूँ किसी को तब वहाँ पर कभी कभी देखने के लिए मिलता है कि ऐसा पूरे दिन में नहीं होता है। तो मान लीजिए मैं कॉल कर रहा हूँ किसी को एंड वहाँ पर सामने वाले का जो डायलर टोन है वो सुनने में नहीं आता है, डायरेक्ट वो कॉल उठा लेता है। तो ऐसा दूसरे स्मार्टफोन्स में मैंने नोटिस नहीं किया है पूरे दिन में, ये एक दो बार ऐसा इंसिडेंट हो जाता है। एंड कभी कभी क्या होता है, पहली बार जब कॉल कर रहे हो कॉल लगेगा नहीं, दूसरी बार जब करोगे तो नॉर्मल वो कॉल जैसे लगता है वो लग जाता है। तो ऐसा मैंने दूसरे स्मार्टफोन में नोटिस नहीं करा है बहुत दिनों तक जो मैं नए स्मार्टफोन्स आ रहे हैं, ये जो दिक्कत है ये अभी के स्मार्टफोन्स में नहीं आती। तो ये वाला दिक्कत मुझे बहुत दिनों बाद देखने के लिए मिला एंड मैंने नोटिस करा इस वाले स्मार्टफोन के साथ। अभी अगर आप कंपेयर नहीं करोगे, आपके पास दूसरे और चार पांच स्मार्टफोन नहीं है, आप इतना ज़्यादा फ्रीक्वेंटली स्मार्टफोन चेंज नहीं करते हो, आपको ये वाला दिक्कत दिक्कत लगेगा ही नहीं। बट एज ए रिव्यूअर मुझे ये बताना था, मैंने आपको ये चीज़ बताई। तीसरा जो दिक्कत आपको आएगा, सबसे बड़ा दिक्कत, वो है Snapdragon triple eight. Snapdragon triple eight almost I think दो तीन साल पुराना वाला ये प्रोसेसर है एंड ये बहुत ज़्यादा बदनाम था ये वाला प्रोसेसर। एंड इससे बेटर जो चिपसेट था वो इससे पुराने वाला जनरेशन था, तो 865 या 870 इससे बेटर था। बट इस टाइम पे अगर आप तीस हज़ार रुपया डाल रहे हैं अपने स्मार्टफोन में, मैं अपने मेहनत के तीस हज़ार रुपये, जो कि तीस हज़ार रुपये मेरे लिए बहुत है, मैं तीस हज़ार को अभी भी मिड रेंजर नहीं मानता हूँ, तीस हज़ार मेरे लिए अभी भी अपर मिड रेंजर है। मैं अपने मेहनत के तीस हज़ार रुपए स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के लिए नहीं देने वाला हूँ या देना नहीं चाहूंगा। मेरा जो पहला प्रेफरेंस रहेगा तीस हज़ार में, पच्चीस हज़ार के रेंज में मैं Dimensity seven two double zero ले सकता हूँ। तीस हज़ार में मैं सेवन टू डबल जीरो भी नहीं लूंगा। तीस से पैंतीस हज़ार के रेंज में मैं एट प्लस जेन वन ले सकता हूँ, सेवन प्लस जेन टू ले सकता हूँ एंड मैं एट जेन टू के साथ जाना चाहूँगा। तीस से पैंतीस अगर मैं दे रहा हूँ तो ये जो प्रोसेसर है, मैं पहले तो अच्छा प्रोसेसर सिक्योर करना चाहूँगा जब मैं इतने पैसे डाल रहा हूँ अपने मेहनत के, क्योंकि उससे क्या होगा, जब आने वाले दो तीन साल जो मैं स्मार्टफोन को यूज़ करूंगा वहाँ पर बेटर जब सॉफ्टवेयर अपडेट्स आएंगे चौदह एंड्रॉइड पंद्रह एंड्रॉइड सोलह, तब वहाँ पर वो बेटर परफॉर्म करेगा एंड ज़्यादा स्टेबल तरीके से परफॉर्म करेगा, बैटरी मेरा बचाएगा एंड मेरे को स्टेबल परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। तो ये वाला प्रोसेसर वो सब कुछ सिक्योर नहीं कर पा रहा है। स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट आगे आने वाले दो तीन सालों में और भी बुरा परफॉर्म करता हुआ जाएगा। यहाँ पर एंड्रॉइड 16 तक आपको मिलेगा, हालांकि एंड्रॉइड 17 तक मिलना चाहिए, बट I don't think कि एंड्रॉइड 17 तक झेल पाएगा स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट। अभी एंड्रॉइड 14 में आपको ये सारी दिक्कत देखने के लिए मिल रही है, जब 15 16 आएगा दिक्कत ही और बढ़ेगी। तो आप पहले सिक्योर करना चाहोगे कि दो तीन साल तक मैं आउटडेटेड प्रोसेसर जो कि ऑलरेडी दो तीन साल पुराना है, 2024 में मैं इतना ज़्यादा पुराना प्रोसेसर मैं नहीं ले सकता हूँ। अब ऐसा भी नहीं है कि सब कुछ आपको आउटडेटेड ही फील होगा इस वाले स्मार्टफोन के रिगार्डिंग, बहुत कुछ ऐसा है जो कि आपको दूसरे स्मार्टफोन्स नहीं दे रहे हैं। पहला जो चीज़ आपको देखने के लिए मिलता है वो है आपको wireless charging and reverse wireless charging, हालांकि नथिंग में वो देखने के लिए मिल जाता है। ये I P sixty eight rated smartphone है, आपको Moto Edge forty new and Moto Edge forty में भी वो देखने के लिए मिलता है। आपको इस प्राइस रेंज में मेटल फ्रेम देखने के लिए मिलता है, वो भी मोटो के एज फोर्टी सीरीज में, एज फोर्टी में आपको देखने के लिए मिल जाता है। एंड I think जो नथिंग फोन टू ए आएगा वहाँ पर भी वो देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा देखने के लिए मिल जाता है, तो यहाँ पर वन you आई सिक्स देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर जो टाइप सी पोर्ट आपको देखने के लिए मिलता है वो U S B three point two है, डायरेक्ट आउट सपोर्ट के साथ आता है, तो H D M I cable वगैरह लगा के आप स्ट्रीमिंग वगैरह कर सकते हैं। हालांकि वो पता है गेमिंग परफॉर्मेंस उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, बट आप सैमसंग डेक्स आपको मिल जाता है, आप अपने टीवी में या डेस्कटॉप में या मॉनिटर में लगा के आप सैमसंग डेक्स का इस्तेमाल कर पाओगे। वन यू आई बहुत ज़्यादा फीचर रिच है, ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो, कोई भी अनाउंसमेंट नहीं होगी यहाँ पर। And secure folders and Samsung Pay, N F C देखने के लिए मिल जाता है, टैप टू पे वगैरह फीचर्स वगैरह सब कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको गुड लॉक के सारे मॉड्यूल्स यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। तो जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस यहाँ पर है वो नेक्स्ट लेवल देखने के लिए मिलेगा। तो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के रिगार्डिंग तो फिर दूसरा कोई स्मार्टफोन इसके आसपास का नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अच्छी देखने के लिए मिल जाती है एंड वहीं पे कंफ्यूजन क्रिएट होता है। बट मैंने आपको जो चीज़ें बताई, जो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा आउटडेटेड फील करवाएगी, स्पेशली इसका प्रोसेसर एंड जो इसका अभी कैमरा सेंसर है नॉर्मल इमेजेस के लिए, वो अभी बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म करता हुआ दूसरे स्मार्टफोन को नहीं दिखेगा। रियलमी का ट्वेल्व प्रो प्लस इससे बेटर पोर्ट्रेट्स डेफिनेटली ले सकता है एंड अल्ट्रा वाइड भी अभी इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इसका नहीं रहा। तो अभी खाली इसका जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है कैमरा के मामले में वो है वीडियो रिकॉर्डिंग एंड इसका जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है ओवरऑल वो अच्छा देखने के लिए मिलता है। बट आगे आने वाले सालों में जो प्रोसेसर है वो झेल नहीं पाएगा एंड दूसरे सारे क्रिएटर्स शायद आपको ये डायरेक्ट ये बता नहीं पा रहे हैं क्योंकि अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है एंड कहीं ना कहीं अच्छा डिस्प्ले मिल जाता है एंड वीडियो रिकॉर्डिंग इतनी अच्छी है। बट मैं आपको एक डायरेक्ट आंसर बताता हूँ, ये वाला स्मार्टफोन ना अभी आपको नहीं लेना चाहिए। अगर आप तीस हज़ार रुपये अपने मेहनत के डाल रहे हो, आप स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट पे ना अभी अपना पैसा नहीं लगा सकते हो। आगे आने वाले दो तीन सालों में ये और भी ज़्यादा पुराना फील होगा। ये ऑलरेडी 2024 में इतना ज़्यादा आउटडेटेड फील हो रहा है, तो ये 2025-26 में मान लो कितना ज़्यादा आउटडेटेड फील होगा। एंड आप अपने मेहनत के जो पैसे है अच्छे प्रोसेसर में एटलीस्ट आपको लगाना ही पड़ेगा। आप गेमर हो नहीं हो कुछ भी हो, अच्छा प्रोसेसर अगर आप सिक्योर करते हो तो आगे आने वाले टाइम में आपको वो ऑल ओवर एक अच्छा एक्सपीरियंस देगा। आप गेमर हो चाहे नहीं हो, आप Snapdragon 888 के साथ 2024 में नहीं जा सकते हैं। एंड I think आपको ये वाला स्मार्टफोन भाई कितना भी सस्ता मिले, 24-25 का भी मिले तो भाई मत लेना, मत लो ये वाला स्मार्टफोन, ये वाला स्मार्टफोन स्किप कर दो। अभी शायद आपको लग जाए कि मैं गलत कह रहा हूँ, क्योंकि आपको अच्छे कैमरास मिल जाते हैं, अच्छा यूआई मिल जाता है, ऑल ओवर एक कंप्लीट स्मार्टफोन मिल जाता है। बट आगे आने वाले टाइम पे 2025 में 2026 में जब आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ करोगे तब जाके आप मुझे शायद thank you बोलोगे। अभी शायद आपको मुझे गाली देने का मन करे अगर आप सैमसंग के फैन बॉय हो, बट आगे आने वाले टाइम में आप जाके thank you ही करने वाले हो मुझे। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि ये वाला स्मार्टफोन भाई आउटडेटेड है, 2024 में कितना भी सस्ता मिले इसे मत लेना। इतना ही था इस वाले वीडियो में। लाइक शेयर सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।